असलाम लेकुम फ्रेंट्स कैसे हैं आप लोग आई हो ठीक ठाक होंगे फिट होंगे अलहमदुलिला मैं विकल ठीक ठाक हो तो फिर्स्ट आफ जो चैनल पर नियू है प्लीज सब्सक्राइब कर लें वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और दोस्तों साथ शेयर करें अपड़े मोजे और जो स्वैटर शॉल्स तो लेनी ही लेनी है तो यह चीज़े भी ले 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 तो इससे आपकी स्कीन अच्छी हो जाएगी रॉफ नहीं लगेगी और उस पे सर्दियों के असरात नहीं होगी तो आई हो यह जो है ना सर्दियों में तकरीब हर घर में ह छोलि होती है लेकिन आगर आप लेप्त लिफस पर लगाएं जस्ट अपने लिफस पर तो आपके लिज धे लेस रहेंगे ठीक थे आपने गर्मी ने देखि को रिटो चाहे होते हैं लेकिन फांकी चल放心 एको अरे लीज़ने कार गशकी में हैं अख पẫnकर सोक्राय करता है उर हाउस पाइक्स जो होती है ना बस थोड़ चोटी चोटी चीज़ों को इगनोर कर देती है अदर्वाइस बात इतनी बड़ी नहीं होती है बस यह लेना है अपने हलका सा और लिप्स पे ऐसे लगा लें लिए ठीक है और रात में अच्छा सा आपने इसका वैजलीन का मसाज कर आपने लेट जाना बस इतनी सी बादर ठीक है और दिन में तीन दफ़ा चार दफ़ा जब जब यह आदा है आप यह लगाएं लिप्स पे कोई टाइम लगता पांच दस सेकंड लगते हैं और उसके बाद यह जगह जोती है ना नेल्स के साइट पर इधर अकसर ऐसे चिलके से इतने हमेंां लगते हैं सरद्यूं में तो इसके लिए ऐसे यह वैसली में लगा यह यह लगा कर द Communist यह लगता है नेल्स की साइट पर जब ढताहिक है यह एधर मसाज करेंगे तो बहुत है अल्से इसकर घजड जाएंगे यह जो हमारे पर आपको Jrुआयों और यहे और तो यह तो जगा आपके रिख लूकाईगी और अधर ड्राइनस बहुत होती और यह जगा ब्लैक बहुत हो जाती है तो भी नहीं होगा तो यह दो काम आपकर लें चीक तो नेक्स्ट चीज उना वह है ग्लिस्रीन और आप लोगों को पता है वह एक आजमूदा सा टोटका है वह ग्लैस्रीन लें रोज बाटर लें और लेमन लें और उसका मिक्सर बना रख लें बॉटल में और रोज रात को खात्व और पाउं पर अच्छा समसाच करें और फिर मोजे चड़ा के तो फिर उस सो जाए वह भी बड़ा डैस्ट है तो लेकिन इसके इलावा आपको मैं इसका यूज बना बताती हूं कि अगर आप यह ग्लैसरीन लें और इसका एक चमत अपने बॉड़ी वाश में और अपने हैंड वाश में डालके उसको अच्छा से शेक क अपने हैंड वाश में तो यह जो हैंड आपके हैंड दोने के बाद जो हैंड ड्राइ बिल्कुई होगी तो यह जरू ट्राइब लेगा और यह सब कुछ मैं आपको अब अच्छा बता रही हूं को कि मैं डालके रख चुकी थी तो आप लोग भी यह सब चीजे बना के दो से तीन ड्राइब हाफ टी स्पून आप डाल दें आलमंड ऑई अठीक है यह आलमंड ऑई बहुत सब्सक्राइब में जरूरी है और फिर अपने लोशित को ना अच्छे से मिक्स करके और फिर इसको रख लें तो यह आपका बहुत ही अच्छा जो आपका एक आपका एक परफेक्ट और नारिशिंग बन जाएगा ठीक है क्योंके जो आलमंड ऑईल है वो स्कीन के लिए बहुत अच्छा है जो कोई क्रीम नहीं यूज करते हैं और रात को अपने फेस पेस का अच्छे से मसाज कर लें तो यह हमें मारे स्कीन को भी लाइट करेगा और हमारा जो ह अच्छा साथ मेरे बच्चे जो है वो बहुत शौक से इसकी मालिश करवाते हैं तो मैं ज्यादतर उनके लिए ले रखती हूं और अपने लोशन जा क्रीम में अडिन कर लेती हूं ठीक है और उसके बाद यह दिखिए यह है कोकोनट आईल ठीक है और यह है मरहाबा वालों अपने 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 आईस के नीचे लगाना है सबसे पहले आईस के नीचे लिए टैप कर लगाना है तो यह आपकी बेस्ट मतलब दुनिया की बेस्ट आई क्रीम है क्योंकि हमारे जैना जो स्कीन पे रिंकल जाते है सबसे पहले वह आईस पे आते है यह उसको एपने आप बाद ना आपकी इसी तरह पाम रप करकर और आप अपने आप ऑन अच्छे तरीके से और मालिश आपने इस तरीके से तरह करनी है यह इस तरह चीकुए पर इस तरह चीक्स पर ऐसे आउटवर्ड करनी है और या फिर इस तरह सर्कुलर मोशन मुटी के इस तरह करके आपने सारी पेस पे मालिश कर लेंगा अच्छे से ऐसे मसाज करके और जितना अच्छा मसाज से मारी ब्लड सर्कुलेशन एक बहुत अच्छी होती है तो वैसे ही एक अच्छा से गलो आने लग जाता है और सर्दियों में किसी भी मिया क्या रही है तो नाइट क्रीम उसे बैटर है कि आप नेच्रल ऑइल चूज करें और इनको अच्छे से पिनी बोड़ी में अब्सर्व कर लें और देखिएगा बेस्ट रिजर्ट और ये चोटी चोटी च मेरे घर में यूज होता है तो ये सबसे पहले इसलिए खतम हो गया है तो ये कुछ जरूरी चीज़े हैं सामाने सर्दियों का जो ले ले कपड़े मोजे और जो स्वेटर शॉल्स तो लेनी ही लेनी है तो ये चीज़े भी ले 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 तो इससे आपकी स्कीन अच्छी हो जा मेरे टेक कियर अलाहाफेज